हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बच्चों हम Phrases और Clauses के बारे में पढ़ेंगे। जैसे कि आप सबको पता है कि फ्रेज क्या होता है। फ्रेज कुछ ऐसे वर्ड्स का ग्रुप होता है जिसमें कि एक सब्जेक्ट होता है और एक वर्ब होता है। और Clause क्या होता है? Clause एक सेंटेंस का वो पार्ट है जो कि बड़ा होता है साइज़ में और जिसमें कि एक सब्जेक्ट और फाइनाइट वर्ब होता है। जैसे कि फ्रेज जो होता है उसका अपने आप में कोई कंप्लीट मीनिंग नहीं होता। He lives in a big city, तो यहाँ पर जो इन ए बिग सिटी है ये फ्रेज है। और he died in the city where he was born, तो वेयर ही वाज बॉर्न ये एक Clause है। तो इस तरह से फ्रेज कुछ वर्ड्स, ऐसे वर्ड्स का ग्रुप है जिनका अपने आप में कोई मीनिंग नहीं होता और इसमें कोई वर्ब भी नहीं होता। इसी तरह से जो Clause होता है वो इसका उल्टा होता है, इसमें एक सब्जेक्ट भी होता है और एक वर्ब भी होता है। अब हम ये हमने पिछली क्लासेस में ही पढ़ चुका है। अब हम यहाँ पर कुछ सेंटेंस दिए गए हैं, उसमें पहचानेंगे कि जो कलर्ड पोर्शन है वो फ्रेज है या Clause है। तो फर्स्ट सेंटेंस में do you need any help, तो खाली एनी हेल्प ये क्या हो गया, ये एक फ्रेज हो गया। Look at the star shining across the sky, तो यहाँ पर भी शाइनिंग अक्रॉस द स्काई अपने आप में कोई कंप्लीट मीनिंग नहीं है, तो ये भी एक फ्रेज हो गया। नेक्स्ट सेंटेंस में he found that he the watch had stopped, तो ये एक मीनिंग रखता है जो कलर्ड पोर्शन है, तो इसलिए ये Clause हो गया। इसी तरह से बाकी के सेंटेंस को में भी हम पहचान सकते हैं कि वो फ्रेज है या Clause है। अब हम इससे आगे की चीज़ें पढ़ते हैं कि फ्रेज और Clause में क्या डिफरेंस होता है। जैसे कि हमारे पास दो एग्जाम्पल है, he died in his native city और he died in the city where he was born. तो यहाँ पर फर्स्ट सेंटेंस में हम देख रहे हैं कि he died in his native city, तो विच सिटी, नेटिव सिटी। तो ये जो नेटिव सिटी है इसमें कोई सब्जेक्ट नहीं है, प्रेडिकेट नहीं है, तो इसलिए ये एक फ्रेज है, इसमें कोई वर्ब भी नहीं है। और जो दूसरा सेंटेंस है where he was born, which city, where he was born, तो ये यहाँ पर एक वर्ब है, वाज बॉर्न, प्रेडिकेट है सेंटेंस का, तो इस तरह से ये Clause हो गया। तो ये Clause और फ्रेज में डिफरेंस होता है। तो इस तरह से फ्रेज क्या हुआ, फ्रेज सेंटेंस के कुछ ऐसे वर्ड्स का ग्रुप है जिसमें कि कोई भी वर्ब नहीं होता, फाइनाइट वर्ब नहीं होता। जैसे कि in a dishonourable manner among the untrodden ways, तो ये जो है सेंटेंस का बाद वाला पार्ट, ये कुछ ऐसे वर्ड्स का ग्रुप है जिसका अपने आप में कोई मीनिंग नहीं है, तो ये Phrases हैं। अब हम टाइप्स ऑफ Phrases पढ़ते हैं। Phrases कितनी तरह की होती हैं, उनके फंक्शंस के ऊपर बेस्ड Phrases जो होती हैं वो पांच तरह की होती है। जैसे अगर फ्रेज नाउन की तरह काम कर रही है तो वो नाउन फ्रेज होती है, प्रीपोजिशनल फ्रेज होती हैं, एडजेक्टिव फ्रेज, वर्ब फ्रेज और एडवर्ब फ्रेज। तो सबसे पहले नाउन फ्रेज देखते हैं। तो वो शब्दों का ग्रुप जो कि सेंटेंस में नाउन की तरह काम करता है उसको हम नाउन फ्रेज बोलते हैं। तो इसमें नाउन या प्रोनाउन कोई भी मेन वर्ड के जैसे यूज़ किया जा सकता है। जैसे कि हम एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं, the balloons in the pictures, अगर ये पार्ट है आर कलरफुल, तो ये जो the balloons in the pictures है ये एक नाउन की जगह यूज़ हो रहा है, तो इसलिए ये नाउन फ्रेज है। प्रीपोजिशनल फ्रेज होती हैं दूसरी टाइप की जो कि सेंटेंस में प्रीपोजिशन के जैसे काम करती है। ये एडवर्ब या एडजेक्टिव के जैसे भी हो सकती है। इसको हम एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं, जैसे कि my father goes for a walk, तो यहाँ पर जो फॉर ए वॉक है ये क्या है, एक एडवर्ब है, वर्ब में एडिशन, वर्ब के बारे में डिस्क्राइब कर रहा है, तो इसलिए ये, अ, प्रीपोजिशनल फ्रेज हो गई, एडवर्ब फ्रेज हो गई। He had a hat on his head, तो यहाँ पर बता रहे हैं एडजेक्टिव की जैसे, कहाँ पर हैट है, उसके सिर के ऊपर। तो इस तरह से ये प्रीपोजिशनल फ्रेज होती है। इसके बाद नेक्स्ट होती है एडजेक्टिव फ्रेज। जो वर्ड्स का ग्रुप सेंटेंस में एडजेक्टिव के जैसे काम करता है उसे हम एडजेक्टिव फ्रेज बोलते हैं। जैसे shopkeeper of his of this market earn a lot of money, या this chair is made of wood. तो यहाँ पर एडजेक्टिव बताया गया है कि मेड ऑफ वुड, तो ये एडजेक्टिव फ्रेज हो गई। वर्ब फ्रेज होती हैं जो सेंटेंस में वर्ब की तरह काम करती हैं, जैसे you should have done homework, तो यहाँ पर ये वर्ब है। शी हैज़ बीन स्टडिंग, तो यहाँ पर ये वर्ब के जैसे काम कर रही है फ्रेज, तो इसको वर्ब फ्रेज बोलते हैं। इसके बाद एडवर्ब फ्रेज होती हैं जो सेंटेंस में, जो वर्ड्स का ग्रुप सेंटेंस में वर्ब के बारे में डिस्क्राइब करता है, वर्ब के को डिफाइन करता है। जैसे the dog ran along the street, तो कैसे दौड़ा कुत्ता, अलोंग द स्ट्रीट, तो यहाँ पर ये वर्ब को डिफाइन कर रही है फ्रेज, तो इसलिए ये एडवर्ब फ्रेज हो गई। इसी तरह से our guests will come here tomorrow morning, तो कब आएंगे, टुमारो मॉर्निंग, यहाँ पर आने वर्ब को डिस्क्राइब किया, इसलिए ये एडवर्ब फ्रेज है। इसके बाद नेक्स्ट हम पढ़ते हैं बच्चों Clauses के बारे में। Clauses क्या होती हैं? वर्ड्स का वो ग्रुप जिसमें कम से कम एक सब्जेक्ट और फाइनाइट वर्ब होता है, उस अपना उसको क्लॉज बोलते हैं। जैसे I want to know how you solve this sum, तो आई वांट टू नो में सब्जेक्ट भी है आई और वर्ब भी है वांट। तो इस तरह से के सेंटेंस जो होते हैं वो दो सेंटेंस के ग्रुप होते हैं, दो सेंटेंस को ज्वाइन करके बनाए जाते हैं। जैसे कि I know you and want to help you, तो यहाँ पर इस तरह के सेंटेंस को जनरली किसी कंजंक्शन से जोड़ा जाता है, जैसे यहाँ पर एड एंड से जोड़ा है। इसी तरह से अब हम टाइप्स ऑफ Clauses के बारे में पढ़ेंगे। Clauses कितनी तरह की होती हैं? Clauses तीन तरह की होती हैं। सबसे पहले होती है प्रिंसिपल क्लॉज। प्रिंसिपल क्लॉज मतलब मेन क्लॉज जो होती है, सेंटेंस का मेन हिस्सा जो कि दूसरी क्लॉज पर मीनिंग वाइज डिपेंड होता है। दूसरा होता है कोऑर्डिनेट क्लॉज। कोऑर्डिनेट क्लॉज होती है सेंटेंस में जो कि अपना मीनिंग कंप्लीट करने के लिए यूज़ की जाती है। जैसे कि I like cricket but he does not like it. तो यहाँ पर I like cricket main clause है but he does not like it ये कोऑर्डिनेट क्लॉज है। तो इस तरह से दोनों सेंटेंस, दोनों Clauses अलग अलग चीज़ें बता रही हैं, लेकिन वो एक दूसरे से बट के थ्रू जुड़ी हुई हैं। तो इस तरह की जो Clauses होती हैं जिनके अपने अलग अलग मीनिंग होते हैं, सब्जेक्ट होते हैं, प्रेडिकेट होते हैं, तो उनको हम मेन क्लॉज और सबऑर्डिनेट क्लॉज कहते हैं। इस तरह से कुछ और एग्जाम्पल भी हैं। I went to office and deposited the money. तो यहाँ पर I went to office main clause हो गई and deposited the money coordinate clause हो गई। अब नेक्स्ट होती है सबऑर्डिनेट क्लॉज। सबऑर्डिनेट क्लॉज होती है जो कि ऐसी क्लॉज होती है जो दूसरे क्लॉज पर डिपेंड होती हैं उनका मीनिंग पूरा करने के लिए। जैसे he had reached home before the guests departed, वो अपने घर पहुंचा उससे पहले उसके मेहमान चले गए। तो यहाँ पर इस तरह के क्लॉज कोऑर्डिनेटिंग वर्ड यूज़ होते हैं, जैसे कि बिफोर, आफ्टर, बिकॉज, इफ, दो, इस तरह के वर्ड्स इन दो Clauses को जोड़ने के लिए यूज़ किए जाते हैं। अब इसके बाद इस तरह के एग्जाम्पल्स हम और पढ़ते हैं। They reached the airport after the plane had already taken off. तो यहाँ पर आफ्टर वर्ड से ये दो सेपरेट क्लॉज जुड़ी हैं, ये फर्स्ट वाली मेन क्लॉज है और दूसरी सबऑर्डिनेट क्लॉज है। इसी तरह से she was so she was sick so she could not reach office today. तो यहाँ पर सो जो है ये ज्वाइनिंग वर्ड है और फर्स्ट मेन क्लॉज है और दूसरी सबऑर्डिनेट क्लॉज है। इस तरह से इन सेंटेंस को कंप्लीट किया जाता है। अब बच्चों हम यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन में वन सेंटेंस में फ्रेज को पहचानेंगे और उनके टाइप लिखेंगे। तो जैसे there came a beggar at my door, तो एट माई डोर यहाँ पर फ्रेज है। इसी तरह से he must have met you at the station, तो ये भी एक फ्रेज है। इस तरह से अब हमें बताना है कि ये कौन से टाइप की फ्रेज़ है। तो जैसा कि हमने पहले पढ़ा था कि Phrases के टाइप होते हैं, Phrases होती हैं, उनके किस जगह पर वो यूज़ किए जा रहे हैं उसके हिसाब से। तो ये पहले वाली प्रीपोजिशनल फ्रेज हो गई और दूसरी वाली भी प्रीपोजिशनल फ्रेज है, क्योंकि इससे हमें बता रहे हैं कि वो कहाँ पर मिली। इसी तरह से बाकी के फ्रेज के भी हम टाइप पहचान सकते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें क्लॉज को अंडरलाइन करना है और उनको पहचानना है। I do not know how he comes, तो हाउ ही कम्स ये क्लॉज है। आई डू नॉट नो ये सेंटेंस है, तो ये मेन क्लॉज हो गई और ये कोऑर्डिनेटिंग क्लॉज हो गई। इसी तरह से we spoke to the waiter and ordered for three pizzas, तो ऑर्डर्ड फॉर थ्री पिज़्ज़ाज ये कोऑर्डिनेटिंग क्लॉज है and we speak to the waiter ये मेन क्लॉज है, जो वर्ड एंड से आपस में जुड़ रही है। इसी तरह से बाकी के Clauses को भी हम पहचान सकते हैं।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में बच्चों हमें सुटेबल सबॉर्डिनेट Clause जोड़नी है, जैसे कि we all must leave unless unless our bus come. इसी तरह से हम बाकी के सेंटेंस में भी सुटेबल कोऑर्डिनेट Clause लगा सकते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस में बच्चों हमें सबॉर्डिनेट Clause को पहचानना है और उसके टाइप के बारे में लिखना है, किस वर्ड से वो कनेक्टेड है। जैसे first sentence, she found that the match had stop. तो the mat match had stop ये सबॉर्डिनेटिंग Clause है और ये वर्ड that से आपस में जुड़ी हुई है। इसी तरह से नेक्स्ट सेंटेंस में she tells a tale that sounds imaginative. तो साउंड्स इमेजिनेटिव एक सबॉर्डिनेट Clause है और ये that word से आपस में जुड़ी हुई है। इसी तरह से बाकी के सेंटेंस में हम पहचान सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें Clauses को प्रॉपर सेंटेंस बनाने के लिए मैच करना है। She informed her parents, she informed her parents who care for it that she has failed in exam as his brother has not returned home. तो she informed her parents as his brother has not returned home. तो इस तरह से time is precious to those that she who care for it. इस तरह से हम सेंटेंस को आपस में ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये था बच्चों Phrases और Clause के बारे में। I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you.